एक छोटे से गाँव में रहने वाला एक लड़का था, जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन के पास एक चमत्कारी आईना था, जिसकी शक्ति से वह दूसरों के मन की गहराइयों में जा सकता था। एक दिन अर्जुन ने विचार किया कि वह इस आईने की मदद से एक नया सफर करना चाहता है। आईना के जादू से अर्जुन ने एक रंगीन और विश्वसनीय सफर तय किया। उसने आईना को देखते ही देखते खुद को एक नए दुनिया में पाया, जहां सब कुछ रंगीन और जादुई था। वहां एक मैजिकल वन में पहुंचकर वह एक प्यारी सी फूलों की बगिया में खो गया। फूलों ने अर्जुन को अपनी कहानियां सुनाना शुरू किया और उसने उन्हें और रंगीन बना दिया। फिर अर्जुन ने वहां एक मैजिकल पंखा डाला और एक जादुई झिलमिलाहट के साथ वह अपने आप को एक उड़ते हुए तारा बना दिया। उसने अपने नए रूप में अनेक रंगीन और जादुई स्थलों को गजब कर दिया। एक दिन वह एक सुंदर सी झील के किनारे पहुंचा, जिसमें एक रहस्यमय मणि छिपी थी। मणि ने अर्जुन को देखा और उससे बोला, तू मेरी राजधानी को प्राप्त करने के लिए यहां कैसे आया? अर्जुन ने अपने जादुई आईने की मदद से बताया और मणि ने उससे एक कठिन सवाल किया। सवाल का उत्तर देने के बाद अर्जुन ने मणि की राजधानी को प्राप्त किया। राजधानी में वह एक राजा बना, लेकिन उसने कभी अपनी रंगीनी और जादुई भूमि को भूला नहीं। वह अपने लोगों के साथ हर बार अपनी नई कहानियों को बांटता और सभी को अपनी जादुई दुनिया में ले जाता। एक दिन वह अपनी राजधानी के मेंढक के साथ बैठा हुआ दे।